प्यार सारी हदें पार कर गया है, उसने कोई कमी नहीं करी आपको तड़पाने की। तो मेरे दोस्तों, घबराना नहीं है आपको, बस दो लौंग लेकर इस तरह तुलसी के पेड़ की जड़ में रख दें, तड़पाने वाला खुद तड़पेगा, प्रेम संबंधों को मजबूत करेगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों, जो व्यक्ति दिन रात आपके ख्यालों में आता है और आपको सताता है तो यकीनन उसको आपकी याद तो आती होगी, लेकिन आप इस दूरी को सहन नहीं कर पा रहे हैं। आपका दिल तड़प रहा है, मन में बस यही ख्याल है कि वह मुझको मिल जाए, चाहे वह स्त्री हो चाहे वह पुरुष हो, हर कोई यही सोचता रहता है कि उसका प्रेमी जल्द से जल्द उसे मिल जाए। तो दोस्तों, रूठे प्रेमी को मनाएगा, प्यार की दूरियों को करेगा खत्म और प्यार के बीच आने वाले दुश्मनों को करेगा नष्ट। आप दो लौंग लेकर इस तरह तुलसी के पेड़ की जड़ में इस तरह रख दें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसा ही ज्ञान आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, तुलसी भगवान शिव की वो बूटी है जो स्वयं भगवान शिव सेवन करते थे, अपनी भूख अपनी प्यास भी इससे मिटाते थे। जब भगवान शिव संसार की परिक्रमा करते थे तब तुलसी के ढाई पत्ते सेवन करके परिक्रमा करते थे और उनके मन मस्तिष्क को शांत करके रखती थी तुलसी। दोस्तों, आप तुलसी का ये उपाय करें तो आप भगवान शिव की आराधना करते हुए ये उपाय करें और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ अवश्य लिखें, ताकि भगवान शिव आपकी हर इच्छा पूरी करें। दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की ओर और बताते हैं कि आपने ये दो लौंगें इस तुलसी की जड़ में कैसे रखनी है। दोस्तों, आपको दो लौंगें फूल वाली लेनी है साबुत। अपने प्यार का नाम लेकर के एक लौंग पर फूंक मारनी है और उस तुलसी की जड़ में मिट्टी में दबा देनी है। दोस्तों, फिर उस भोलेनाथ देवों के देव शिव अपनी इच्छा प्रकट करते हुए मिन्नतें करनी है कि हे देवों के देव, जिस तरह तुलसी का पौधा आपकी इच्छाओं को पूरी करता था, उसी तरह मेरी भी इच्छा पूरी कर दे। मैं आपको ये लौंग बख्शता हूँ और आप मुझे मेरा प्यार बख्श दें। दोस्तों, इस तरह आपको मिन्नत मांग करके इस लौंग पर तीन बार फूंक मार करके ये लौंग भी आपको मिट्टी में दबा देनी है उस पेड़ के नीचे। दोस्तों, यह उपाय आपको सिर्फ सोमवार के दिन ही करना है। वैसे तो आप इस उपाय को किसी दिन भी कर सकते हैं, लेकिन सोमवार का दिन भगवान भोलेनाथ का होता है, आपकी इच्छा जरूर पूरी हो जाएगी। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय भोलेनाथ।